हेलो दोस्तों, आज एक बार फिर आपके सामने वीडियो लेके आए हैं जहां पे आपको नई शॉप खोलने के लिए या फिर अपनी शॉप को रिनोवेशन करने के लिए जितना भी आइटम आपको लगता है वो सब आपको एक जगह पे मिल जाएगा। आपको नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप परचेज़ करना चाहें तो व्हाट्सएप पे हाई लिख के भेजिए, आपको डिटेल आ जाएगी। अब मैं आपको एक एक करके सारे आइटम दिखा देता हूँ, जिससे कि आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कौन सा आइटम किस पर्पस में यूज़ होता है। ठीक है, तो हम शुरू करते हैं slipper hanger से। सबसे पहले आप ये देखें, ये स्लीपर का लॉन्ग वाला है। ये यूज़ होता है सैंडल्स वगैरह के लिए इस तरह से, और वॉकर्स के लिए। उसके बाद एक ये स्लीपर का शॉर्ट आएगा जो कि बद्दी वाली स्लीपर्स के लिए यूज़ होता है इस तरह से। और एक स्लीपर का ये आइटम आएगा जो कि बद्दी वाली स्लीपर्स के लिए यूज़ होता है। ये दोनों आइटम बद्दी वाली स्लीपर्स के लिए यूज़ होते हैं। ठीक है, उसके बाद हम बात करेंगे shoes stand की, acrylic shoes stand, जिसमें आपको दो साइज़ मिल जाएंगे। एक ये शेप हो जाएगा, एक इसमें ये छोटा साइज़ आ जाएगा। एक में शूज़ ऊपर की तरफ आएगा, एक में शूज़ नीचे की तरफ आएगा। इस तरह से इसका व्यू आने वाला है। ये आप देख सकते हैं, इस तरह से बॉक्स में आएगा, बढ़िया पैकिंग। उसके बाद पन्नी इस पर चढ़ी हुई आएगी। ठीक है, तो ये दो आइटम मैंने आपको दिखाए। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ हैंगर्स, जो कि कपड़े वगैरह टांगने में यूज़ होते हैं। एक ही अच्छी क्वालिटी में हैंगर आ जाएगा जो कि वुडन फिनिश में रहेगा, पर हैवी प्लास्टिक रहेगा। इसके बाद ये ब्लैक कलर में आ जाएगा, अच्छा मोटा साइज़ आएगा ये। उसके बाद एक ये थोड़ा लाइट वेट एकदम प्लास्टिक में आ जाएगा। तीन वैरायटी आपको ये मिल जाएगी। उसके बाद एक और ये यूज़ होता है क्लिप हैंगर। इस तरह से क्लिप रहती है इसमें, और ये किसी भी चीज़ में पकड़ के आप इसको लोअर वगैरह, जीन्स वगैरह टांगनी हो, इसमें इजीली टंग जाता है। उसके बाद एक आइटम आएगा अपना चेन। ये चेन जो यूज़ होती है, कहीं भी आप शॉप के बाहर या शॉप के अंदर इसमें चीज़ें टांग के और इसमें कुछ भी हैंग कर सकते हैं, तो ये काफ़ी यूज़ होती है। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ हैंगर्स रॉड, जो कपड़े टांगने के लिए, चप्पल टांगने के लिए इस तरह से यूज़ होती है। एक ये रॉड आ जाएगी एमएस की, एक इसमें ये पतली रॉड आ जाएगी, एक ये स्टील की रॉड आ जाएगी, एक ये इसमें स्टील में छोटी रॉड आ जाएगी। इसका जो यूज़ होता है वो इस तरह से यूज़ आएगी। आप देख सकते हैं इस तरह से कपड़े इन पे टंग जाएंगे। चारों ही इसी काम से यूज़ हो जाती है। आप इस पे और भी कुछ हैंग कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं इस पे कपड़े ही लगेंगे।
इसके बाद अब ये छोटी सिंगल रॉड्स आती है, जो कि सॉक्स, बेल्ट, आपकी स्लीपर्स, कुछ भी कैप्स आप टांग इस पर सकते हैं। इसमें एक ये दस इंच आ जाएगी और एक इसमें छोटी आ जाएगी छः इंच। इसका जो यूज़ रहेगा इस तरह से स्लीपर वगैरह टांगने में आप यूज़ कर सकते हैं। और भी कुछ आप टांगना चाहें तो आप इस पर टांग सकते हैं। इसके बाद एक रॉड आ जाएगी अपनी वॉकर स्टैंड, इस तरह से आएगा अठारह इंच का। इस तरह से वॉकर स्टैंड काम करेगा, दोनों साइड से लग जाएगा, इसके अंदर आप वॉकर लगा सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे vaccum hangers की। वैक्यूम में दो वैरायटी आएगी, एक छोटा और एक बड़ा। इसमें बड़े इस तरह से काम करेगा, नीचे इसको आप कर देंगे तो लॉक हो जाएगा, ऊपर करेंगे वापस खुल जाएगा। एक ये सिंपल रहता है वैक्यूम, इसको ज़ोर से प्रेस करना रहता है तो ये एयर पकड़ लेता है और ग्लास पे इजीली लग जाएगा। दो आइटम ये आ जाएगा। इसके बाद हम आपको दिखाते हैं स्टिकर। मैनुअली आप चाहें किसी भी चीज़ पे स्टिकर चिपकाना तो आप प्राइस लगाना तो इस पर लिख के आप चिपका सकते हैं। उसके बाद जो अपने मेन आइटम चलते हैं शॉप्स में, चार वैरायटी आपको ये दिखाने वाला हूँ मैं। shoes stand, जिसमें सबसे पहला सबसे अच्छा चलने वाला आइटम है ये shoe stand. ये एक स्टील का रहेगा और साइज़ अच्छा पाँच इंच है, इजीली शूज़ इस पर आ जाएगा। उसके बाद ये आ जाएगा चौकोर में, ये भी अच्छा स्टैंड है, इसमें वेल्डिंग का भी कोई टेंशन नहीं और बढ़िया स्टील मटेरियल है। इस तरह से आप देख सकते हैं ये लगा हुआ है, इस तरह से ये काम करेगा आपका शूज़ डिस्प्ले बनाने के लिए। उसके बाद आ जाएगा स्लोप स्टैंड। ये स्लोप में आएगा, इसमें एक डंडी ऊपर एक डंडी नीचे बनाई गई है। इसको आप ऐसा सीधा लगाएंगे तो जूता स्लोप में नीचे की तरफ मुंह करके आ जाएगा। उसके बाद एक इस स्क्वायर में अपने एक्रेलिक आ जाएगा, ये काफ़ी अच्छा इसकी डिमांड है, पूरा ग्लास जैसा लगेगा और एक्रेलिक का ये मटेरियल है। इसमें साइज़ भी अच्छा है पाँच इंच और इस पर शूज़ काफ़ी अच्छा लुक इसमें आने वाला है। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ मशीन। एक ये प्राइस टैग मशीन आती है, इसके साथ ये इनका रोल आता है और ये मशीन ऐसी तरह से काम करती है। इस पर आप ये स्टिकर रखे हुए हैं, अपना यहाँ पे नंबरिंग सेट हो जाती है और इसमें अपन इसको नीचे मारेंगे तो इस तरह से स्टिकर निकल के बाहर आ जाता है, जो कि रेट आपका लगा के दे देगा। उसके बाद एक ग्रास भी आपको अपने पास मिल जाएगी, थर्टी फाइव एम इसको बोलते हैं और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा मटेरियल ये आपको मिलने वाला है। पूरी शॉप में अपना ग्रास उसी पे लगा हुआ है, ये भी आप देख सकते हैं।
इसके बाद आपको ये शूज़ बॉक्स मिल जाएगा, जो कि इसमें लाइटिंग इफ़ेक्ट मिलेगा आपको। काफ़ी अच्छा ये मिलने वाला है आपको। लुक आप देख सकते हैं। एक ये ब्रांड नेम से आपका बॉक्स बन जाएगा। अगर आप चाहें आपकी शॉप की नेम से तो इस तरह से ये भी बन जाएगा। इसमें दोनों में लाइटिंग इफ़ेक्ट है। ये साथ में आपको पेन आएगी, अडेप्टर आएगा, इसको आप लाइट चला सकते हैं। तो ये सारे आइटम आपको मिलने वाले हैं। आप ये सभी आइटम लेना चाहते हैं कुछ भी तो आप व्हाट्सएप पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। cash on delivery available नहीं है, प्रीपेड ही पेमेंट होता है, क्योंकि cash on delivery में लोग क्या करते हैं, सामान मंगा लेते हैं और उसके बाद अगर वो बाई चांस कैंसिल कर देते हैं तो हमारा माल अटक जाता है। इस तार, इस कारण से cash on delivery नहीं है। माल आप पूरा देख सकते हैं, जेन्युइन काम है अपना। और अब मैं आपको दिखाता हूँ slipper stand. इस तरह से स्टैंड आएगा, इस तरह से इसमें हुक आएंगे साथ में छः इंच के, जिस पे आप इस तरह से छः छः चार चार तीन तीन चप्पल आप इस पर इजीली लटका सकते हैं। इसका साइज़ दो बाय पाँच रहने वाला है, बीच में जॉइंट आएगा, फोल्डेबल ये रहेगा, आप इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। इस तरह से आप अपनी शॉप में कहीं भी खड़ा कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं स्टैंड, ये भी आपको मिल जाएगा। इसके बाद एक ये गारमेंट स्टैंड आता है, जो कि आप ये देख सकते हैं, पूरा फोल्डेबल आएगा ये भी नीचे से ऊपर तक। इसमें सारे हुक लगे हुए हैं, इस पर आप कुछ भी इस तरह से इस पर टांग के अपनी शॉप के बाहर या अंदर इसको रख सकते हैं।